अगर आपको कुछ नहीं बनाना आता है आप फिर भी यह पाउच बना सकते हैं मैं आपको एक नहीं ट्रिक दिखाने जा रहे हैं मेरे पास था जूट का फैबरिक आपको भी फैबरिक यूज कर सकते हैं मैंने सेम मिजरमेंट की एक लाइनिंग कटिंग की है मेरे पास एक गोटा पड़ा हुआ था जो मैंने इस पर अटेच कर चुका है मैं इसकी लेंथ आपको बताती हूं यह साड़ी 13 इंच है और इसकी ड़ोगो कि आपको नहें पर किधो हमारे लाइनिंग था उसे इस तरह से रखwsक है मैंने इस तरह से लगा दिया हैं अब मैंत्या करणि इसे सीधा और इस करूँ बाल रखाता इस तरह से सथा में मैं हुसरे-इस तरह से फिर से हम इसके उपर रखके उसी तरह स्लाई कर लेंगे देखिए मैंने सिधा स्लाई कर दिया है अब हम इसे यहां से चेन को ओपन कर लेंगे और इसे सीधा कर लेंगे इस तरह से सिधा हो गया इसीधर आपको कुछ नहीं करने है सिर्फ सिधा सीधा करना आना चाहिए बसu यह हो गया सिधा अब हमें क्या करना है इस साइट पर हमें करना है इधर भी और इधर भी मैंने इस पर इस तरह से दुन साइट स्लाइट करती है अब ऐसा चीज तो आखिकर पर मिले गई अगर नहीं है तो आप किसी भी कपड़े का बना सकते हैं मेरे पास यह था पहले से इस तरह से उल्टा करती है अब हमें क्या करना है इसे इस तरह से इसका यह वाला पाट कर देंगे और इसे इस तरह से यह वाला इससा बाहर कर देंगे इस तरह से रखके इसके उपर स्लाइट कर देना है सेम चीज हमें यहां भी करना है देखिए मैंने इस तरह से इसके कि यहां पर स्लाई कर दिनी है पर इस कपड़े को फोड कर के स्लाई करते हैं दोनों साइप देखे Jord i तरह से पैक कर दिया अब मैंसय सीधा करना है उस पर कुछ नहीं करना है सीधा स्लाई करना है बस होगे बहुत प्याहिक भाए लगा है इस पर आप अराम से अपना सिस्क्राइब किजिए